हलो एवरिवान कैसे है आप सब आज हम जो है जो कि NSCN के निकी समो के साथ जो है यूध विराम जो कि मतब नागालेंड NSCN निकी ग्रूप के साथ जो है अभी सेंटर ने जो है NSCN को साइन किया है तो आज का ये वीडियो उसी के उपर है जो कि आपके एक्जाम पहुंच है उससे बहुत ही इंपोर्टन है और जो भी आप कमपेटिटिव एक्जाम के लिए प्रपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फायते मत होगा तो इस वीडियो को जो है अनि तक देखने के साथ साल लाइक करना प्लीज मत भूलिएगा तो चलिए आज का डिसकॉशन भी हम शुरू करते है तो हाली में जो है सेंट्रल गवर्मेंट ने जो है नेशनल सोशेलिस्ट काउंसिल अफ नगालन यानिके निकी ग्रूप के साथ जो है एक साल की डिरेश शांती प्रक्रिया के लिए एक महत्रोपुन कदम है तथा भारत के प्रधान मंत्री ने उग्रवाद मोक्त समरिध्य उत्तरपुर्व के द्रश्टिकोन के अनुरूप है तब न नगा शांती प्रक्रिया क्या है थोड़ा सा उसके बार में हम जानते है 1947 में भारत के स्वतंत्र होने के बाद ही आरंभिक चर्रण में नगा क्षेत्र असम का हिस्सा बना रहा है 1957 में नगा निता और भारत सरकार के बीच एक समझोते के बाद असम के नगा हिल्स क्षेत्र था उत्तरपुर्व में त्यूएन संग फ्रंटियर डिविजन को एक साथ भारत सरकारद्वारा प्रतक्ष रूप से प्रशासन की एक इकाई के अंतरगत लाया गया था तो अभी नगा लड़ने नगा लड़ने साल 1963 में राज्य का दर्जा हासिल किया तो इसके बाद मुक्त समरीद्ध पुर्वबत्तर का दर्श्टिकोन यंगे जो विजन वो क्या है तो यह माना जाता है कि सुरक्षा के दर्श्टिकोन से पुर्वबत्तर राइजय देश के लिए अत्यन्त महत पूर्ण है इसलिए इसका उदेशे 2022 तक पुर्वोत्तर में सभी प्रकार के विवादों को समाप्त करना तथा साल 2023 में पुर्वोत्तर में शांती और विकास के एक नई यूग की शुरुवात करना है इसके तहट सरकार पुर्वोत्तर की गरिमा, संस्कृती भाषा, साहित्य और संगित को समरित कर रही है हालिया सालों में गव्मेंट ने पुर्वोत्तर भारत में सानिय संगठनों के साथ कई शांती समझोतों पर भी साइन किया है जैसे कि कार्विया अंगलों समझोता दोहजर इसमें जो है असम के पांच वीद्रों ही समोहों के इंद्रे और असम की जो राइजय सरकार के बीच जो है एक तुरी बक्षिया समझोते पर स्ताक्षर किया गया थे जिसके बारे में थोड़ी दिन पहले ही जो है मैंने एक वीडियो भी बनाई है जो कार्विया अंगलों एग्रिमेंट जो है दोहजर इकिस का तो अगर आप लोग चाते तो उस वीडियो को भी आप लोग देख सकते हैं तो उसको देखता मत भुरियेगा तो उसके बादा था बुरु समझोता 2020 तो बुरु समझोती के तहर जो है तृपुरा में 6959 यानि 6959 बुरु परिवारों के लिए जो है वित्या पकेज सहित स्थाई बंदुबस्त पर जो है भारत सरकार तृपुरा और मिज़ुराम के बीच बुरु प्रवासियों के प बोडो समुहों के प्रतिनीधियों के प्रतिनीधियों के एक समझोते पर साइन किये जिसमी के असम में बोडोलन टेरिटरियल सिजन रीजिन तो बोडोलन टेरिटरियल रीजिन बीटियार को जो है ज्यादा स्वायतता प्रदान की है NSCN-NK, NSCN-R और NSCN-K खंगो NSCN-IM जैसे नगा विद्रोह में जो है शामिल विभिन सैनिय संगठनों के साथ ये शांती समझोता है तो अभी पुर्वोतर भारत में कुछ संगर्ष जैसे की मतलब पहला संगर्षों की प्रकृति है राष्ट्रिया स्तर के संगर्ष यानि कि मतलब जो कि इसमें जो है अलग राष्ट्र के रूप में रूप में जो है विशिष्ट मातरी भूमी के अवधार्णा को शामिल करना मतलब शामिल है देन उसके बाद आता है नागा लेंड तो नगाविद्रो सतंत्रता की मांग के साथ शुडू हुआ है देन उसके बाद आता है जातिय संगर्ष इसमें प्रभावशाली जन जातिय समोह के राजनितिक और सांस्कृत प्रभाविता के खिलाफ जो संग्यात्माग रूप से छोटे और क्रम प्रभावशाली जो जन जातिय समोह के दावे को शामिल करना शामिल है देन उसके बाद आता है त्रिपुरा तो साल 1947 के बाद से राज्या की जन सांखी की रूप रिखा में काफी परिवर्तन हुआ है यह परिवर्तन मुख्या रूप से तब हुआ जब नवगठित पूर्वी पाकिस्तान से बड़े पैमाने पर जो है लोगों का पलायन हुआ था बाद आता है उपक्षेत्रिया संखर्ष में आभी ऐसे आंधरलों को शामिल किया जाता है जो के उपक्षेत्रिया आकांग शायों को मानियता देने को प्रेडित करते हैं और प्राय ही जो है राईजे सरकारों यहां तक के स्वायतों परिश्वदों के साथ जो है सीधे संगर्ष में व्याप्त हो जाते हैं जैसे कि मिजोराम तो हिंसक विद्रो के अपने इतिहास और उनके बाद उसके बाद जो शांतिकी और लोटने वाला ये जो राइजय जो है अईने सभी हिंसा प्रभाविद राइजयों के लिए एक उदारण है और उसके बाद जो है अईने कारण अईने कारण ये है प्रायो करने के उदेशय को परिणा मत्यः अपराधिक स्थित्या बन गई है जैसे कि आसाम्त राजय में प्रमुख जाती है संगर्श विदेशयों की आवग्चाही के कारण है यहां विदेशयों से जो है तातपरिय-सीमा पार बंग्लादेश से असमिया के असमिया से काफी अलग भाशा और संस्कृति वाले लोगों से हैं उसके बाद संगर्ष समारहन के कुछ तरीके जैसे कि सुरक्षा भल पुलिस करवाई को मजबूत करने राज्य का दर्ज छठी अनुसूची संग्विधार के भाग उसके तहज्य है विशिष प्र तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है कल हम भी मिलते हैं नेया टॉपिक के अनलाइसिस के वीडियो के साथ अब तक के लिए जो है हमारा चैनल देखते रहेगा लाइक शेयर सब्सक्राइब करने प्लीज मत भुलेगा कोई अगर सुझा वह तक मैंड करने प्लीज मत सब्सक्राइब करते रहेंगे सो प्लीज कीप सपोर्टिंग अस एंड कीप वाचिंग और वीडियो लाइक शेयर और सब्सक्राइब टेक केर जाय हिंद है